Hello guys, welcome to Quant Study. अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको डेली वीडियोस प्रोवाइड कर रहे हैं आने वाले एग्ज़ाम के लिए। तो गाइस, इस लेक्चर में हम करेंगे SIMPLIFICATION, और SIMPLIFICATION का नेक्स्ट पार्ट जो है परसेंटेज। परसेंटेज के ऊपर कैसे क्वेश्चंस आएंगे आते हैं SIMPLIFICATION में, और उसकी थोड़ी सी ट्रिक्स करेंगे और कैसे हम उसको उन क्वेश्चंस को जल्दी सॉल्व कर पाएंगे। इससे पहले मैंने स्क्वायर्स की ट्रिक्स बताई हैं, उससे पहले मल्टीप्लिकेशन की ट्रिक्स बताई और नंबर सीरीज़ के भी काफ़ी पार्ट्स करवाए। आप उन्हें देखिए, वो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे आपके एग्ज़ाम आने वाले एग्ज़ाम के लिए। तो बस इस लेक्चर से पहले अगर आपको परसेंटेज अच्छे से समझना है तो NITIN सर ने हमारे चैनल पे परसेंटेज की वीडियोस बनाई हैं, आप उनको बेसिक वहाँ से आपको पता लग जाएंगे। मैं भी थोड़ा समझाऊंगा बेसिक, बट अगर आप उस वीडियो को फॉलो करेंगे, उस वीडियो को देखो देखोगे तो आपको ज़्यादा समझ आएगा। SIMPLIFICATION जो बेसिक चीज़ होती है परसेंटेज की, वो उन्होंने समझाई हुई है। तो उसके बाद अगर ये लेक्चर देखोगे तो आपको ज़्यादा समझ आएगा कि सिंपली परसेंटेज के क्वेश्चन कैसे हम इजीली सॉल्व कर सकते हैं। तो देखिए परसेंटेज में क्या होता है कि सपोज़ कोई भी हमें नंबर दिया है, जैसे एक नंबर है फिफ्टीन हंड्रेड, तो अगर मैं इसको बोलूँ ये कितना परसेंट है, तो ये मैं बोलता हूँ हंड्रेड परसेंट है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट क्या है, फिफ्टीन हंड्रेड। अगर मुझे इसका टेन परसेंट निकालना हो तो मैं क्या करूँगा, टेन परसेंट लेफ़्ट साइड से भी ज़ीरो कट जाएगा और राइट साइड से भी, तो टेन परसेंट कितना आया इसका, वन फिफ्टी। अगर मुझे इसका वन परसेंट निकालना हो तो ये कितना आएगा, फिफ्टीन। देखिए कैसे, हंड्रेड परसेंट था तो मैंने ये वाला भी कैंसिल किया, ये वाला भी, ठीक है, तो तब टेन परसेंट बना। अब टेन परसेंट के लिए क्या किया, ये वाला ज़ीरो भी ये वाला भी, तो वन परसेंट क्या बना, फिफ्टीन। तो ये हुआ मेरा नॉर्मल। इसी से मैं कोई भी परसेंटेज निकाल सकता हूँ इसकी, ठीक है। तो जैसे मुझे निकालना हो, सब ये हंड्रेड परसेंट है मेरा फिफ्टीन हंड्रेड, तो उसके बाद उन्होंने मुझे बोला हो कि इसका निकालो फिफ्टी परसेंट, तो फिफ्टी परसेंट देखिए क्या हो जाएगा, इसका हाफ हो जाएगा, तो वो कितना होगा सेवन फिफ्टी, क्योंकि डिवाइडेड बाय टू। अगर इसी का फाइव परसेंट निकालना हो तो कितना आ जाएगा, ये ज़ीरो ये ज़ीरो कैंसिल, तो फाइव परसेंट कितना बना सेवेंटी फाइव। तो ये हर क्वेश्चन के लिए अप्लाई होगा। जो ये क्वेश्चन तो नॉर्मल है क्योंकि इसमें लास्ट में ज़ीरोज़ है, बट सपोज़ अगर लास्ट में ज़ीरोज़ नहीं होंगी तब भी हमारे पास ये वाला जो मेथड है ये हम यूज़ कर सकते हैं। सपोज़ टू परसेंट निकालना हो तो अभी मैंने आपको बताया कि वन परसेंट कितना आता है फिफ्टीन, तो टू परसेंट कितना आएगा fifteen into two thirty. Three percent निकालना हो तो वन परसेंट पता था हमें फिफ्टीन, तो फिफ्टीन इंटू थ्री फोर्टी फाइव है ना। अगर सपोज हमें बोला हो ट्वेंटी फाइव परसेंट निकालने के लिए, देखिए दो तीन जो चीज़ें होंगी वो आप याद कर लेना। किसी भी नंबर का अगर ट्वेंटी फाइव परसेंट बोलते हैं, ट्वेंटी फाइव परसेंट का देखिए मतलब क्या हुआ, ट्वेंटी फाइव अपॉन हंड्रेड, तो वो कितना होगा हमेशा वन बाय फोर, ठीक है। तो ट्वेंटी फाइव परसेंट का मतलब हुआ one by four. Fifty percent का कितना मतलब हुआ वन बाय टू।
ऐसे ही सेवेंटी फाइव परसेंट का कितना मतलब होगा, सेवेंटी फाइव परसेंट का मतलब होगा थ्री बाय फोर, क्योंकि जब आप इसको कैंसिल करोगे तो ये थ्री बाय फोर आएगा। उसके बाद अब हमें ट्वेंटी फाइव का पता लग गया, फिफ्टी का पता लग गया। फिफ्टी सपोज हमें कि एक नंबर बोला हो कि ट्वेंटी एट का निकालो, तो देखिए ट्वेंटी एट कैसे बनेगा, ट्वेंटी एट परसेंट निकालो तो ट्वेंटी फाइव प्लस थ्री है ना, तो ट्वेंटी फाइव परसेंट कितना होगा, one by four of fifteen hundred, और थ्री परसेंट मैंने आपको बताया अभी कितना होगा, थ्री इंटू फिफ्टीन तो फोर्टी फाइव। तो जब इसको सॉल्व करोगे उसके तो फोर्टी फाइव ऐड करोगे तो ट्वेंटी एट परसेंट आ जाएगा। ऐसे ही अगर हमें और भी निकालने हो, जैसे हंड्रेड परसेंट दिया हो फिफ्टीन हंड्रेड, अब हमें नेक्स्ट बोला हो कि फिफ्टी टू परसेंट निकालो, है ना, तो फिफ्टी टू परसेंट का क्या मतलब है, फिफ्टी प्लस टू, है ना, तो फिफ्टी कितना होगा सेवन फिफ्टी, और टू परसेंट कितना होगा अभी बताया थर्टी, तो कितना होगा सेवन एटी। देखिए आप डायरेक्ट भी कर सकते हैं, तो आपके पास नॉर्मल मेथड क्या था, fifty two by hundred into fifteen hundred, fifteen hundred. तो ये आपको लगेगा कि ये मैं कैंसिल कर दूंगा तो मेरा डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। सपोज़ यहाँ पे फिफ्टीन हंड्रेड ना हो कि ये क्वेश्चन आता है फिफ्टीन हंड्रेड फोर्टी, तब आप क्या करोगे, तब आपकी ये पॉइंट्स में आंसर जाएंगे। तो मेरे पास क्या मेथड होगा यहाँ पे, fifty two percent of fifteen forty. देखिए कैसे निकालूंगा मैं, अभी बताया, फिफ्टी टू परसेंट ऑफ किसका निकालना है, फिफ्टीन फोर्टी का। तो फिफ्टी परसेंट क्या होगा, इसका हाफ हो जाएगा, तो हाफ कितना होगा इसका सेवन सेवेंटी, है ना, फिफ्टी ऐसे बनेगा ना, फिफ्टी प्लस टू, तो फिफ्टी परसेंट तो आ गया सेवन सेवेंटी, तो टू परसेंट कितना आएगा, अब इसका वन परसेंट कितना होगा फिफ्टीन पॉइंट फोर, तो फिफ्टीन पॉइंट फोर इंटू टू, ये दोनों जब ऐड होंगे तब हमारा आंसर आ जाएगा सिंपली। अगर मैं इसको fifty two upon hundred into fifty forty करता तो कितनी लंबी कैलकुलेशन आती मेरी, तो इसलिए हमें अब time बचाना है, वहाँ पे एग्जाम में ज़्यादा से ज़्यादा time सेव करना है। अब भाई ये तो था नॉर्मल। अब हमारे पास कुछ नंबर्स होते हैं जो आपको याद रखने होते हैं, जो NITIN सर ने भी बताया था अपनी वीडियोस में कि सपोज़ हमारे पास ये दिया हुआ है फोर्टीन पॉइंट टू एट, इसका मतलब क्या होता है, fourteen point two eight seven का परसेंटेज का मतलब होता है वन बाय सेवन। ऐसे ही हमारे पास होता है twenty eight point two six, तो ये कितना होता है टू बाय सेवन, ठीक है। तो और भी हमारे पास नंबर्स होते हैं, जैसे sixteen point six six percent का क्या मतलब होता है वन बाय सिक्स, और ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट का क्या मतलब होता है वन बाय एट। उसके बाद हमारे पास एक नंबर होता है seven point six nine percent का क्या मतलब होता है वन बाय थर्टीन। तो गाइज ये जो नंबर्स हैं, ये जो पॉइंट्स वाले नंबर्स हैं, ये आपको डायरेक्ट एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। वो आपसे डायरेक्ट पूछ लेगा कि बताओ one by seven, sorry fourteen point two eight percent of seven seventy. तो देखिए जिस बच्चे को ये चीज़ नहीं पता होगी फोर्टीन पॉइंट टू एट का मतलब होता है वन बाई सेवन, वो तो इसको कैलकुलेट करने में लग जाएगा। अगर पता होगी तो आप डायरेक्ट कर लोगे seven seventy, seven one one zero, तो कितना बनाइए वन वन जीरो, ठीक है। तो ये जो ये वाले पॉइंट्स वाले नंबर्स हैं ये सारे याद कर लेना, सर ने वीडियोस में करवाए हैं, तो उससे आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी क्वेश्चन ईजिली सॉल्व करने में। और एक और चीज़ गाइस, इसमें आपको ध्यान रखना है एक चीज़, अगर मेरे पास दिया हो four twenty percent of thirty five है ना, तो इसका मतलब ये भी होता है, हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं thirty five percent of four twenty. देखिए मैं ऐसे क्यों लिख रहा हूँ, अगर मैं थर्टी फाइव का four twenty percent find out करने लगा, ये यहाँ पे देखिए नॉर्मल मेथड जो हम करते हैं, तो ये कितनी लंबी चीज़ चली जाएगी। फोर हंड्रेड परसेंट देखिए कैसे, four twenty percent of thirty five है ना, ये करूँगा मैं अब, तो क्या करूँगा, four, four hundred plus twenty percent, और इसका फोर हंड्रेड परसेंट का क्या मतलब हुआ, थर्टी फाइव इंटू फोर है ना, प्लस ट्वेंटी परसेंट क्या हुआ इसका, ट्वेंटी परसेंट का मतलब होता है वन बाय फाइव, ठीक है। तो थर्टी फाइव बाय कितना हुआ ये फाइव, तो ये इसका आंसर आएगा सेवन प्लस ये, ठीक है। तो अ-, अगर मैं इसको, इससे जो आंसर आएगा ये आपका आएगा वन फोर्टी सेवन आंसर आएगा, ठीक है। तो अगर मैं इससे दूसरे वाले मेथड से करता हूँ thirty five percent of four twenty, तो वो भी हमें यही आंसर देगा थर्टी फाइव। देखिए thirty five percent of five four twenty, तो वो भी हमें सेम आंसर देगा। पहले हम क्या करेंगे, अगर इसको हम बड़े सारे मेथड से कर सकते हैं, आप इसको ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन बना के करना या थर्टी प्लस फाइव बना के कर लेना। अगर ये भी मन नहीं होगा आपको, ये भी हार्ड लगेगा, तो इसको फाइव परसेंट निकालना, thirty five percent four twenty है ना, थर्टी फाइव ही बनाना हमने, एक तो ट्वेंटी प्लस फिफ्टीन से बना दोगे, एक बना दोगे थर्टी प्लस फाइव से, नहीं तो ऐसे करना फाइव परसेंट निकालना, उसको मल्टीप्लाई बाय सेवन कर देना, तब भी थर्टी सेवन परसेंट आ जाएगा। तो आप काफ़ी सारे मेथड से ये क्वेश्चन कर सकते हो, तो तब भी आपका आंसर कितना आएगा, वन फोर्टी सेवन ही आएगा, ठीक है। अब हम क्वेश्चंस करेंगे आज के। जैसा फर्स्ट क्वेश्चन है one fifty percent of three twenty plus fifty percent of two one zero. देखिए वन फिफ्टी परसेंट का क्या मतलब हुआ, हंड्रेड था, हंड्रेड प्लस फिफ्टी है ना, तो यहाँ पे मैं क्या कर सकता हूँ, व-, थ्री बाई टू आता है ये, क्योंकि फिफ्टी परसेंट का मैंने आपको बताया वन बाई टू आएगा और हंड्रेड का वन आएगा, तो ये आंसर बना three by two of three twenty plus fifty percent कितना हुआ, Three by two of three twenty plus fifty percent कितना हुआ, one by two of two one zero. तो ये सिंपल सा क्वेश्चन है, ये कितना आएगा वन सिक्सटी और ये कितना आया वन ज़ीरो फाइव। तो इन दोनों को सॉल्व करना, four eighty plus one zero five, ठीक है। तो ये आंसर बनेगा five eighty five. No, simple सा क्वेश्चन था। अगर आप इसको वाई दूसरे वाले से मेथड से करोगे one fifty by hundred into three twenty, है ना, तो देखना ही fifty by hundred into two one zero, तो ये देखना थ्री बाई टू ही आता है और ये वन बाई टू आएगा। वो मैंने डायरेक्ट लिख दिया था क्योंकि मुझे पता था कि फिफ्टी परसेंट का मतलब होता है वन बाई टू, जब वो वन के साथ ऐड हुआ तो थ्री बाई टू बन गया। अब हम करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या दिया, one fifty two percent of six eighty. तो देखिए इस क्वेश्चन को हम कैसे कर सकते हैं। तो वन फिफ्टी टू परसेंट दिया है, तो वन फिफ्टी टू को हम मैं कैसे लिख सकता हूँ, one fifty plus two percent of six eighty है ना। तो वन फिफ्टी अभी आपको बताया कि वन फिफ्टी क्या होता है, three by two into six eighty plus two percent कितना होगा, तो सिक्स एट्टी का वन परसेंट कितना होगा, सिक्स पॉइंट एट, तो सिक्स पॉइंट एट इंटू टू, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैंने आप अगर आप नॉर्मल मेथड से करते हो अपने, तो आपका वहाँ पे क्या आएगा, one fifty two by hundred into six eighty. तो देखिए यहाँ पे क्या होगा, हंड्रेड हंड्रेड ज़ीरो ज़ीरो कटा फाइव, ये सेवेंटी सिक्स। तो ये कितनी लंबी कैलकुलेशन होती है सिक्सटी एट और सेवेंटी सिक्स की। तो इसी से बचने के लिए हमें time सेव करने के लिए हमने क्या किया, वन फिफ्टी प्लस टू। तो वन फिफ्टी क्या होता है, three by two into six eighty, तो वो आता है three by two into six eighty plus thirteen point six, क्योंकि सिक्स वन परसेंट क्या होगा सिक्स पॉइंट एट, तो टू कितना होगा six point eight into two thirteen point six. तो ये कितना आएगा three forty, one zero two zero plus thirteen point six, ठीक है। तो इसको ऐड करना आपका आंसर आएगा one zero three three point six, ठीक है, one zero three three point six. Next question करते हैं, three fifty five four percent of one forty five. तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी पहले कि थर्टी फाइव अगर मेरे पास ऐसे दिया हो thirty five percent of four twenty, या इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ four twenty percent of thirty five, है ना। तो ये दोनों चीज़ें सेम है, क्योंकि देखिए कैसे सेम है, क्या आएगा thirty five by hundred into four twenty first वाले में, दूसरे वाले में क्या आएगा forty two by hundred into thirty five. तो इस चीज़ से कोई डिफरेंस है, ये और ये सेम ही तो है। Thirty five into four twenty ऊपर है, four twenty into thirty five ऊपर, अपॉन में हंड्रेड, ठीक है। तो इस क्वेश्चन को मैं ऐसे भी कर सकता हूँ, one forty five percent of थ्री फिफ्टी फोर। ये मैंने क्यों किया थ्री फिफ्टी फोर? क्योंकि मुझे क्वेश्चन जल, जल्दी सॉल्व करना था। तो one fifty, one forty five कैसे बना सकते हैं? वन फिफ्टी माइनस फाइव है ना, तो वन फिफ्टी का क्या होगा? Three by two into three fifty four, ठीक है। और फाइव परसेंट कैसे निकालेंगे? फिफ एक फाइव पर आपको बताइए इसका थ्री फिफ्टी फोर का फिफ्टी परसेंट कितना होगा? वन सेवेंटी सेवन। तो अगर fifty percent one seventy seven है तो फाइव परसेंट कितना होगा? सेवनटीन पॉइंट सेवन, ठीक है। ये जो वैल्यू आएगी इसके साथ अगर हम ऐड कर देंगे ये वाली, सब्ट्रैक्ट कर देंगे सेवनटीन पॉइंट सेवन तो हमारा आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आएगा? Three by two into three fifty four, ठीक है, माइनस फिफ्टी परसेंट कितना आता है इसका? सेवन, इसका सेवनटीन पॉइंट सेवन आएगा इसका फाइव परसेंट, ठीक है। तो ये हमारा आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, four fifty two percent of six eighty, ठीक है, four fifty two percent of six eighty. देखिए अगर नॉर्मल मेथड से करोगे तो ये four fifty two into six eighty upon hundred करोगे कितना लंबा हो जाएगा ये। तो डायरेक्ट क्या करते हैं, देखिए डायरेक्ट हमें ब्रेक करना होता है, तो ब्रेक करोगे तो आराम से क्वेश्चन हो जाएगा। Four hundred fifty plus two, ठीक है, बना फोर फिफ्टी टू। देखिए मैंने फोर हंड्रेड फिफ्टी और टू में ही क्यों किया, क्यों किया? क्योंकि मुझे फोर हंड्रेड का पता है कि इस नंबर का फोर टाइम्स होगा, फिफ्टी परसेंट का मुझे पता है four into one by two, two percent तो हम निकाल ही सकते हैं, टू परसेंट कितना आएगा? थर्टीन पॉइंट सिक्स, है ना, क्योंकि एक परसेंट होगा सिक्स पॉइंट एट तो टू परसेंट होगा थर्टीन पॉइंट सिक्स, ये बना। और इसको फोर से मल्टीप्लाई करना है तो ये क्या बनेगा? टू सेवन टू जीरो, इसका हाफ करना है तो ये क्या बनेगा? थ्री फोर्टी। तो इसका आंसर देखिए एक स्टेप में इसका आंसर आ गया two seven two zero plus three forty plus thirteen point six. मैंने इसको ब्रेक किया फोर फिफ्टी टू परसेंट को, टू सेवन टू जीरो आया उसका फोर हंड्रेड, थ्री फोर्टी उसका फिफ्टी परसेंट और टू परसेंट कितना आया थर्टीन पॉइंट सिक्स। तो नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, fifty seven one by seven और four twenty four, forty two six by seven और फोर वन सेवन, ठीक है। देखिए इस क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, अगर तो आपने जो मैंने लेक्चर बताया NITIN सर का वो फॉलो किया होगा तो आपको ये परसेंटेज सामने विजिबल होगा कि वन बाई सेवन का मतलब क्या होता है फोर्टीन पॉइंट टू एट, है ना। तो यहाँ पे कितना बन रहा है fifty seven, fifty seven one by seven. तो अगर one by seven four point two eight है, अगर मैं इसको फोर से मल्टीप्लाई करता हूँ ना तो ये मेरा फोर बाई सेवन बनता है और ये वैल्यू क्या आती है fifty seven one by seven. तो इस वैल्यू का क्या मतलब हुआ फोर बाई सेवन, ठीक है, into four twenty four plus इस वैल्यू का क्या मतलब हुआ थ्री बाई सेवन, ये जो वैल्यू है वो कैसे हुआ इसका ये मतलब, क्योंकि अगर मैं इसी चीज़ को थ्री से मल्टीप्लाई करता हूँ तो ये वाली वैल्यू आती है, ठीक है। तो थ्री बाई सेवन और फोर वन सेवन। तो देखिए इतना बड़ा क्वेश्चन लग रहा था, ये कितना ईजी हो गया अब आपके लिए। अब इसको सॉल्व करना है, थोड़ा सा मल्टीप्लिकेशन करनी है इसकी, तो इसका आंसर हमारे पास आ जाएगा डायरेक्ट, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। Sixty eight percent of seven twenty, forty one percent of three ninety. देखिए इस क्वेश्चन को, इन क्वेश्चन को आप कैसे कर सकते हैं, जैसे मैंने बताया फिफ्टी, सिक्सटी एट को क्या लिखोगे, फिफ्टी प्लस एटीन, है ना। एक तो ये हो गया, फोर्टी वन को क्या लिखोगे, forty minus forty plus one, ठीक है। एक तो ये मेथड हो गया, बट अगर मुझे इसमें और time सेव करना है तो मेरे लिए देखिए क्या ज़्यादा इजी अप्रोच क्या होगी इनको इस क्वेश्चन में। सिक्सटी एट है, सिक्सटी एट को मैं क्या कर सकता हूँ, seventy minus two, seven twenty को क्या कर सकता हूँ, सेवेंटी प्लस टू, ठीक है। और उसका जो ज़ीरो था उसको टेन को मैंने लिख दिया बाहर अपॉन हंड्रेड, क्योंकि परसेंट का आया हंड्रेड, ठीक है। ये क्या कटा, कट गया, ये ए माइनस बी बना और ये बना ए प्लस बी, ठीक है। अलजेब्रा का ये होता है A minus B A plus B, तो ये क्या बनता है, A square minus B square, ठीक है। सिक्सटी एट को मैंने किया six seventy minus two, seventy two को किया sixty eight, seventy plus two, तो A square minus B square बना। तो A square minus B square क्या बनेगा यहाँ पे, फोर्टी नाइन हंड्रेड माइनस फोर, है ना, अपॉन में क्या था, टेन था, तो ये कितना बनेगा, फोर एट नाइन सिक्स, अपॉन में टेन था तो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। एक तो ये बना, इसके साथ ऐड क्या करेंगे, दूसरी वाली टर्म फोर्टी वन और थ्री नाइन्टी, तो ये क्या बनेगा, forty plus one, forty minus one, ठीक है। तो ये भी हमारा हो जाएगा forty plus one, forty minus one, तो ये भी इजीली सॉल्व हो जाएगा, A square minus B square, तो इसका आंसर क्या आएगा, वन फाइव नाइन पॉइंट नाइन, ठीक है। तो इन दोनों को ऐड करेंगे तो मेरे पास डायरेक्ट आंसर आ जाएगा। नॉर्मल मेथड से करोगे sixty eight by hundred into seven twenty, तो वो काफ़ी लंबी कैलकुलेशन होगी, ठीक है। इस मेथड से करोगे काफ़ी ईजी हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन मैं आपके लिए होमवर्क के लिए देता हूँ, इस क्वेश्चन को आप जो अभी अप्रोच हमने यूज़ की है उसी अप्रोच से आप सॉल्व करोगे और बताना इसका क्या आंसर आएगा कमेंट्स में, ठीक है। तो ये नॉर्मली ये क्वेश्चंस आया हुआ है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आया हुआ है ये, तो मैं आपको ये वाला क्वेश्चन देता हूँ अभी। ये देखिए two five six two three four one six into hundred percent of four zero one six, ये इसके बाद है, ठीक है, ऑफ के बाद फोर जीरो वन सिक्स। तो ये वाला क्वेश्चन है, ये करके बताना, इसका आंसर बताना कमेंट्स में क्या आंसर है। तो गाइज आज के लेक्चर में बस इतना ही। मैं आपको आगे भी SIMPLIFICATION की जो भी ट्रिक्स होंगी वो वीडियोस में बताता रहूँगा, और भी नंबर सीरीज़ के भी मैंने काफ़ी क्वेश्चंस करवाए हैं, नंबर सीरीज़ की और भी वीडियोज़ आएंगी। आज के लेक्चर में बस इतना ही, थैंक यू।